नमस्कार, Bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज आश्विन शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि और रविवार का दिन है। सप्तमी तिथि आज शाम छः बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। आज नवरात्रि की सप्तमी तिथि में माता दुर्गा की सातवीं शक्ति माँ कालारात्रि की उपासना की जाएगी। आज शाम पाँच बजकर चौदह मिनट तक सौभाग्य योग रहेगा। साथ ही आज देर रात एक बजकर तिरपन मिनट तक मूल नक्षत्र रहेगा। इसके अलावा आज पाताल लोक की भद्रा रहेगी और आज भानु सप्तमी भी है। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज़ की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग कल यानी कि तीन अक्टूबर की रात बारह बजकर पच्चीस मिनट से अगली सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज यह योग शुरू हो चुका है। यह योग सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट पर शुरू हुआ था और रात एक बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह सात बजकर अट्ठावन मिनट से शाम सात बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त बारह अक्टूबर की सुबह सात बजकर उन्नीस मिनट से दोपहर दो बजकर एक मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त सात अक्टूबर की सुबह छः बजकर सैंतालीस मिनट से सुबह नौ बजकर अट्ठावन मिनट तक और एक बार फिर दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट से दोपहर दो बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त पाँच अक्टूबर की सुबह छः बजकर छियालीस मिनट से सुबह सात बजकर छियालीस मिनट तक और एक बार फिर सुबह दस बजकर छः मिनट से दोपहर दो बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा।
सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए अब अच्छा मुहूर्त कल यानी कि तीन अक्टूबर की सुबह सात बजकर चौवन मिनट से दोपहर दो बजकर छत्तीस मिनट तक और एक बार फिर शाम चार बजकर उन्नीस मिनट से रात आठ बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त नौ अक्टूबर की शाम चार बजकर पचास मिनट से शाम पाँच बजकर बावन मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह सात बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर दो बजकर चालीस मिनट तक और एक बार फिर शाम चार बजकर तेईस मिनट से शाम सात बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज शाम सात बजकर पचास मिनट पर अशुभ समय रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मेष, मिथुन, कर्क और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा शाम चार बजकर सैंतीस मिनट से शाम छः बजकर छः मिनट तक। मुंबई शाम चार बजकर सत्तावन मिनट से शाम छः बजकर छब्बीस मिनट तक। चंडीगढ़ शाम चार बजकर अड़तीस मिनट से शाम छः बजकर सात मिनट तक। लखनऊ शाम चार बजकर तेईस मिनट से शाम पाँच बजकर बावन मिनट तक। भोपाल शाम चार बजकर सैंतीस मिनट से शाम छः बजकर सात मिनट तक। कोलकाता दोपहर बाद तीन बजकर चौवन मिनट से शाम पाँच बजकर तेईस मिनट तक। अहमदाबाद शाम चार बजकर छप्पन मिनट से शाम छः बजकर छब्बीस मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज शाम चार बजकर अट्ठाईस मिनट से शाम पाँच बजकर अट्ठावन मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है उत्तर पूर्व और पूर्व। आज घर से निकलकर उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा में जाइए। अगर आपको किसी और दिशा में यात्रा करनी हो तो घर के अंदर ही उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा की ओर सात कदम चलिए, फिर क्लॉकवाइज घूमकर अपने काम पर चले जाइए। सारे दिन आपको शुभ यात्रा के शुभ परिणाम मिलते ही रहेंगे, यानी कि आपके तमाम काम बिना किसी विघ्न बाधा के पूरे होते रहेंगे। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज व्यापार को आगे बढ़ाने में जीवन साथी की मदद मिलेगी। किसी नए प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए आज आप खुद को तैयार रखेंगे। प्रोफेसर्स के लिए आज का दिन शानदार रहने वाला है। स्वास्थ्य आज पहले से काफ़ी अच्छा रहेगा। माता का आशीर्वाद लीजिए, तरक्की के नए रास्ते मिलेंगे।
आज के लिए आपका लकी कलर है गोल्डन और लकी नंबर है पाँच। वृष राशि वाले छात्रों के लिए आज का दिन करियर में नया बदलाव लाएगा। अगर आप किसी नए बिजनेस की शुरुआत कर रहे हैं तो घर के बुजुर्गों की राय जरूर लीजिए। आज हर कोई आपकी बातों को ध्यान से सुनेगा। जीवन साथी को आज को जरूरत की वस्तु उपहार में देंगे। माँ कालरात्रि का पाठ करें, कष्टों से मुक्ति मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है एक। मिथुन राशि वालों, आज आपका दिन बेहतर है। किसी विशेष कार्य में दोस्तों का सहयोग मिलेगा। नौकरी में पदोन्नति होने के योग बन रहे हैं। स्टूडेंट्स को कोई नया प्रोजेक्ट मिलेगा। आपको आज धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। आज अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। दुर्गा माँ को गुड़ से बनी चीज़ों का भोग लगाएं। रुके हुए कार्यों में सफलता मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है चार। कर्क राशि वालों, आज आपका दिन खास रहने वाला है। संतान आपकी बातों से प्रभावित होगी। किसी उच्च अधिकारी से आपका संपर्क होने के कारण सरकारी कार्यों में फायदा होगा। घर के कार्यों को लेकर महिलाओं की जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। आज आप सोच विचार में रहेंगे। माता को लाल चुनरी चढ़ाइए। विवाह में आ रही दिक्कतें दूर होंगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है दो। सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन मिला जुला रहने वाला है। आज किसी अनुभवी की राय लेकर कार्य करेंगे तो सफलता मिलेगी। इलेक्ट्रॉनिक कार्यों से जुड़े लोगों को आज अधिक धन लाभ होगा। कारोबारियों को आज बड़ा मुनाफा होने के योग बन रहे हैं। माता को लौंग अर्पित करें, पदोन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है नाइन। कन्या राशि वालों, आज आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। अगर आपका कार्य शिक्षण संस्थान से जुड़ा है तो आज लाभ होगा। व्यावसायिक प्रगति के लिए दिन फेवरेबल है। फोन पर आपकी किसी ऐसे व्यक्ति से बात होगी जिससे भविष्य में आपको फायदा जरूर होगा। जरूरतमंद की सहायता करें, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है तीन। तुला राशि वालों, आज आपका दिन बेहतर रहेगा। किसी भी काम में जल्दबाजी करने के बजाय धैर्य से काम लेना चाहिए। किसी भी तरह की यात्रा करने से आज आपको बचना चाहिए। बहुत जरूरी हो तभी यात्रा पर जाएं। आज ऑफिस के किसी काम में गलतियों को नज़रअंदाज ना करें। माँ दुर्गा को मिश्री का भोग लगाएं। घर में शांति का माहौल रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है छः। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपके लिए ठीक रहने वाला है। कॉन्ट्रैक्ट पर कार्य कर रहे लोगों को आज नया कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा। ऑफिस के लोग आपके कार्यों की खूब तारीफ करेंगे। इस राशि के फैशन डिजाइनिंग के छात्रों को कुछ नया सीखने को मिलेगा। माँ दुर्गा को खोए का, कुछ लोग मावा कहते हैं खोए को, भोग लगाइए, जीवन में खुशियां बनी रहेंगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है आठ।
धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज आपकी बात किसी खास रिश्तेदार से होगी, उनके साथ कोई व्यापार शुरू करने की बात करेंगे। आज अपने खर्चों को नियंत्रित करने के लिए नई योजना बनाएंगे। आज अपना कार्य अच्छी तरह से पूरा करने पर वाहवाही मिलेगी। बंदर को केला खिलाइए, मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है सेवन। मकर राशि वालों, आज पारिवारिक सुख में वृद्धि होगी। करियर को लेकर आज आप कुछ अच्छे फैसले लेंगे। आज आप अपने कार्यों को समय से पूरा करने में सफल होंगे। किसी प्रॉपर्टी में निवेश करने से पहले घर में विचार विमर्श जरूर करें। मेडिकल की पढ़ाई कर रहे छात्रों को आज किसी बड़े डॉक्टर का सहयोग मिलेगा। हल्दी का तिलक लगाएं, पूरे दिन प्रसन्न रहेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नंबर है एक। कुंभ राशि वालों, आज का दिन आपके लिए शानदार रहने वाला है। आज उच्च अधिकारियों से परिचय आपके काम आएगा। करियर में तरक्की के योग बन रहे हैं। शाम को परिवार के साथ अच्छा समय बिताएंगे। पहले से लिए गए फैसले आपको बेहतर फल देंगे। महिलाएं आज शॉपिंग करने में थोड़ा बिजी हो सकती हैं। माता के सामने दीपक जलाइए, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है पाँच। मीन राशि वालों, आज आपका दिन आपके लिए फेवरेबल रहेगा। कार्यक्षेत्र में नए विचारों पर अमल करने के लिए दिन अच्छा है। आज जिस कार्य को करने की सोचेंगे उसमें कामयाबी मिलेगी। घरेलू कार्यों को पूरा करने में परिवार वालों का सहयोग मिलेगा। आज आपको खुद को साबित करने के कई मौके मिलेंगे। माँ दुर्गा को इलायची अर्पित करें, कारोबार में बरकत होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है तीन। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज किसी दोस्त को मिठाई खिलाएं और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज अपनी आंखों में सुरमा लगाएं तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक एक वालों, आज किसी निर्णय में परिवार वालों का सहयोग मिलेगा, काम सफल होगा। मूलांक दो, ऑफिस के काम में आपका मन लगेगा, आज पेंडिंग काम को भी पूरा कर लेंगे। मूलांक तीन, आवेश में आकर निर्णय लेने से बचे, जो भी करें सोच समझ कर करें। मूलांक चार, राजनीति से जुड़े लोग आज किसी समारोह में जाएंगे जहां महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात होगी। मूलांक पाँच, आज आप अपनी शादी के रिश्ते की बात अपने घर पर करेंगे, घर वाले आपकी बात पर विचार विमर्श करेंगे। मूलांक छः, आज आप कुछ घर में मांगलिक कार्यक्रम करने का विचार करेंगे। लोगों में उत्साह का माहौल बना रहेगा। मूलांक सात, एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे छात्रों को उनका मनपसंद कॉलेज मिलने के योग बन रहे हैं। मूलांक आठ, कठिन परिस्थितियों में भी आप पॉजिटिव बने रहेंगे, जिससे आप अपने कामों को करने में सफल होंगे। मूलांक नौ, नाराज दोस्त को मनाने के लिए आप एक कदम आगे बढ़ेंगे, मनमुटाव दूर होगा।
और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में नवरात्र में सप्तमी का दिन माता कालरात्रि से जुड़ा होता है और माता कालरात्रि का संबंध निगेटिविटी के विनाश से समझा जाता है। तो आज हम वास्तुशास्त्र के दायरे में रह रहकर ये समझेंगे कि कौन सी वास्तु कंडीशन में घर में निगेटिविटी प्रिवेल करती है, कैसे निगेटिविटी प्रवेश कर सकती है और कैसे निगेटिविटी का वास घर में हो सकता है, क्या करने से निगेटिविटी आएगी और क्या करने से निगेटिविटी जाएगी। तो सबसे पहले ये समझ लेना चाहिए कि दिशाओं के इनिमिकल एलिमेंट्स की स्थापना से घर के वास्तु के तत्वों में संतुलन बिगड़ता है। उदाहरण के लिए आग की दिशा में पानी, पानी की दिशा में चूल्हा, लकड़ी की जगह धातु और धातु की जगह अग्नि की स्थापना से जीवन का जोश नष्ट हो सकता है, आयु को संकट हो सकता है, तरह तरह के भय व्याप्त हो सकते हैं, हर्ष समाप्त हो जाता है, मुखमंडल म्लान हो जाता है। इसी तरह दक्षिण पश्चिम दिशा होने से, जो कि एंट्री ऑफ इविल कही जाती है, उस दिशा उस दिशा में उसको नीचा होने से मतलब बड़ा गड़बड़ होता है। और उत्तर पूर्व दिशा में गंदगी रखने से जीवन में अवरोध उत्पन्न होते हैं। यदि आपके घर में ऐसा कुछ है जो ठीक नहीं कराया जा सकता, कुछ चीज़ें तो ठीक हो सकती है, कुछ ठीक ही नहीं हो सकती, तो क्या करना है? माँ कालरात्रि की शरण लीजिए। जयत्वम देवी चामुंडे, जय भूतार्तिहारिणी, जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। जयत्वम देवी चामुंडे, जय भूतार्तिहारिणी, जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। देखो, अक्सर हम लोग एक वाक्य कहा जाता है कि भावी हूँ मेट सकें त्रिपुरारी, भगवान भोलेनाथ भावी को भी मिटा सकते हैं, तो त्रिपुरारी क्या अकेले मिला मिटा सकते हैं? शक्ति के बगैर शिव क्या है, शिव के बगैर शक्ति क्या है? शिव और शक्ति दोनों का अन्योन्याश्रित संबंध है। तो आप माँ का साथ हाथ पकड़ें, माँ का दामन पकड़ें या भगवान शिव की शरण में जाएं, भावी मिटा सकते हैं भक्ति से। जयत्वम देवी चामुंडे, जय भूतार्तिहारिणी, जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। अगर आपके घर के वास्तु में कुछ ऐसा इनिमिकल है जो आप सुधार नहीं सकते और उसके साथ रहने के लिए मजबूर हैं, तो जगत जननी पराम्बा भगवती महामाया कालरात्रि के चरण शरण गह लीजिए, आनंद मंगल हो जाएगा। और अब बात आज के दिन की सबसे खास। आज आश्विन शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि और रविवार का दिन है। सप्तमी तिथि आज शाम छः बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी, लेकिन नवरात्र का पर्व उदया तिथि में मनाया जाता है, लिहाजा आज नवरात्र का सातवां दिन है।
नवरात्र के दौरान पड़ने वाली सप्तमी को महासप्तमी के नाम से जाना जाता है। आज के दिन माँ दुर्गा के सातवें स्वरूप माँ कालरात्रि की पूजा की जाएगी। आपको याद दिला दूं कि जब माता पार्वती ने शुंभ निशुंभ का वध करने के लिए अपने स्वर्णिम वर्ण को त्याग दिया था, तब उन्हें कालरात्रि के नाम से जाना गया। माँ कालरात्रि का वाहन गधा है और इनकी चार भुजाएं हैं, जिनमें से ऊपर का दाहिना हाथ सदैव वरद मुद्रा में और नीचे का हाथ अभय मुद्रा में रहता है, जबकि बाईं ओर के ऊपर वाले हाथ में लोहे का कांटा और निचले हाथ में खड्ग है। माँ का यह स्वरूप देखने में भले ही बड़ा भयानक लगता है, किंतु ये बड़ा ही शुभ फलदायक है। इनके स्मरण मात्र से नश्यन्ति दर्शनात् तस्य कवचे हृदय संस्थिति अभिचाराणि सर्वाणि मंत्रे यंत्राणि भूतले भूचराः केचराश्चैव जलजाश्चोपदेशिकाः सहजा कुलजा माला डाकिनी शाकिनी तथा अंतरिक्षचरा घोरा डाकिन्यश्च महाबलाः ग्रह भूत पिशाचाश्च यक्ष गंधर्व राक्षसाः ब्रह्म राक्षस वेतालाः कूष्मांडा भैरवादयः नश्यन्ति दर्शनात् तस्य कवचे हृदय संस्थिति। तो जगत जननी की शरण में जो चला जाता है, जो माता की शरण का कवच पहन लेता है, उसके घर, उसके आसपास भूत प्रेत पिशाच भय अन्य किसी भी तरीके की परेशानी तुरंत दूर भाग जाती है। उसके मन से हर तरह का डर दूर हो जाता है, कोई खौफ नहीं रहता किसी चीज़ का, चाहे फिर वो कैसा भी डर हो, कैसा भी फियर हो, fear of unseen and unknown, fear of public opinion, fear of death या जो भी हो। अगर आपको भी कोई ऐसा ही डर है या कोई शत्रु आपके पीछे पड़ा है या आपके घर की सुख शांति कहीं खो गई है, तो आज के दिन अपने ललाट में माँ कालरात्रि का ध्यान, अपने मत, अपने मन में, अपने चित्त में माँ का ध्यान करके उनके इस मंत्र का अवश्य ही जाप कीजिए। मंत्रो था जयत्वम देवी चामुंडे जय भूतार्तिहारिणी जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। जयत्वम देवी चामुंडे जय भूतार्तिहारिणी जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। आज के दिन इस मंत्र का कम से कम एक माला जप कर लीजिए। एक माला न कर पाए चौवन बार कर लीजिए, चौवन बार भी न कर पाए ग्यारह बार कर लीजिए, और वो भी न कर पाए तो भाई एक बार कर लीजिए। अरे कुछ करो तो महाराज, just start moving towards right direction and you will find, you will find your aim. जीवन सफल हो जाएगा। इससे आपको किसी भी प्रकार का भय नहीं रहेगा, शत्रु आपसे दूर रहेंगे और आपके घर की सुख शांति बनी रहेगी। तो ये थी आज महासप्तमी की चर्चा। और अब बात करते हैं आज के दिन पड़ने वाले योग और नक्षत्र की।
आज शाम पाँच बजकर चौदह मिनट तक सौभाग्य योग रहेगा। सौभाग्य योग सदा मंगल करने वाला योग है, इसलिए इसे मंगलदायक योग भी कहते हैं। साथ ही नाम के अनुरूप ये भाग्य को बढ़ाने वाला और वैवाहिक जीवन को सुखद बनाने वाला भी है। साथ ही आज देर रात एक बजकर तिरपन मिनट तक मूल नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों में से मूल उन्नीसवां नक्षत्र है। मूल का अर्थ होता है केंद्रीय बिंदु या जड़। इसके अनुसार एक साथ बंधी हुई कुछ पौधों की जड़ों को मूल नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह माना जाता है। ये नक्षत्र बहुत से रहस्यों, गुप्त विद्याओं तथा अदृश्य शक्तियों के साथ जुड़ा रहता है। इस नक्षत्र की एक खासियत ये भी है कि जिस प्रकार किसी पेड़ को काट देने के बाद भी वो अपनी जड़ों के माध्यम से अपने शरीर को पुनः प्राप्त कर लेता है, उसी प्रकार मूल नक्षत्र भी अपनी खोई हुई शक्ति और आधिपत्य को पुनः प्राप्त कर लेने की क्षमता रखता है। साथ ही आपको बता दूं कि मूल नक्षत्र का पेड़ साल है, जो किसी विष्णु भगवान को बहुत ही प्रिय है। बौद्ध धर्म में भी साल को पवित्र पेड़ों की श्रेणी में रखा जाता है। इसके अलावा आज शाम छः बजकर पैंतालीस मिनट से अगली सुबह पाँच बजकर इकतालीस मिनट तक पाताल लोक की भद्रा रहेगी। ज्योतिष विज्ञान के अनुसार भद्रा अलग अलग बारह चंद्र राशियों के अनुसार तीनों लोक स्वर्ग, पृथ्वी और पाताल में घूमती रहती है। जिस दिन चंद्रमा मेष, वृषभ, मिथुन और वृश्चिक राशि में होता है, उस दिन भद्रा का वास स्वर्गलोक में, और जब चंद्रमा कर्क, सिंह, कुंभ और मीन राशि में होता है, तब भद्रा का वास पृथ्वीलोक पर, और जब भद्रा जब चंद्रमा कन्या, तुला, धनु और मकर राशि में होता है, तब भद्रा का वास पाताल लोक में माना जाता है। आज चंद्रमा का वास धनुलोक धनु राशि में है। आज तो आज पाताल लोक की भद्रा रहेगी। पाताल लोक की भद्रा का पृथ्वी पर कोई भी असर नहीं पड़ता। इसके अलावा अगर भद्रा सोमवार, गुरुवार, शुक्रवार के दिन पड़े तो उसका कोई दोष नहीं लगता, लेकिन पाताल लोक की भद्रा के दौरान कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं, वो आप पर प्रभावी नहीं है। आज दो अक्टूबर को भारत के दो लोकनायकों की जयंती है। एक मोहनदास करमचंद्र गांधी, जिन्हें हम महात्मा गांधी के नाम से भी जानते हैं, और दूसरे श्री लाल बहादुर शास्त्री, जो कि भारत के दूसरे प्रधानमंत्री रहे हैं, जिन्हें हम अत्यंत श्रद्धा के साथ याद करते हैं। माननीय लाल बहादुर शास्त्री जी की ये एक सौ अट्ठारहवीं जयंती है। साथ ही जीवन जीने की प्रेरणा देने वाले शास्त्री जी एक कुशल नेतृत्वकर्ता थे। आज पूरा देश उनकी जयंती मना रहा है।
और अब बात करेंगे आज की भानु सप्तमी की। आज भानु सप्तमी है, जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया कि आज आश्विन शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि और रविवार का दिन है। आपको बता दूं कि सप्तमी तिथि को बड़ा ही शुभ माना जाता है, विशेषकर जब वो सप्तमी तिथि रविवार के दिन पड़ रही हो, क्योंकि सप्तमी तिथि के स्वामी सूर्यदेव को माना जाता है। साथ ही रविवार के दिन सूर्यदेव की उपासना करना बड़ा अच्छा माना जाता है। ऐसे में जब सप्तमी तिथि और रविवार का संयोग बन रहा हो तो सूर्यदेव की उपासना करना और भी शुभ हो जाता है। अतः आज का दिन बड़ा ही शुभ है और रविवार के साथ सप्तमी तिथि के इस संयोग को रवि सप्तमी या भानु सप्तमी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थी भानु सप्तमी की चर्चा। और अब हम बात करेंगे माँ कालरात्रि के एक और मंत्र की। मंत्र महोदधि में माँ कालरात्रि के 133 अक्षरों के मंत्र की चर्चा है। जो व्यक्ति नवरात्र के दौरान उस मंत्र का जाप कर लेता है उसके अंदर अथाह शक्ति आ जाती है या किसी को भी अपने वश में कर सकता है और अपने ऊपर मोहित कर सकता है। तो वो 133 अक्षर का मंत्र है ओम ऐंग ह्रीं क्लीं श्रीं कान्हेश्वरी सर्वजन मनोहरे सर्वमुख स्तंभिनी सर्वराजवशंकरी सर्वदुष्ट निर्दलिनी सर्व स्त्री पुरुषाकर्षिणी बंदी श्रृंखला त्रोटय त्रोटय सर्वशत्रून भंजय भंजय द्वेष्टन निर्दलय निर्दलय सर्वम स्तंभय स्तंभय मोहनास्त्रेण द्वेषणाम उच्चाटय उच्चाटय सर्वम वशम कुरु कुरु स्वाहा। ओम ऐंग ह्रीं क्लीं श्रीं कान्हेश्वरी सर्वजन मनोहरे सर्वमुख स्तंभिनी सर्वराजवशंकरी सर्वदुष्ट निर्दलिनी सर्व स्त्री पुरुषाकर्षिणी बंदी श्रृंखला त्रोटय त्रोटय सर्वशत्रून भंजय भंजय द्वेष्टन निर्दलय निर्दलय सर्वम स्तंभय स्तंभय मोहनास्त्रेण द्वेषणाम उच्चाटय उच्चाटय सर्वम वशम कुरु कुरु स्वाहा। देहि देहि सर्वम कालरात्रि कामिनी गणेश्वरी नमः। नवरात्र के दौरान और ख़ास करके आज महासप्तमी के दिन इस मंत्र का केवल 11 बार जप करने से भी आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। इससे आपकी आंतरिक शक्ति में वृद्धि होगी और आप किसी को भी अपने वश में या अपनी ओर मोहित कर सकते हैं। तो ये सारी चर्चा थी आज नवरात्र के सातवें दिन माँ कालरात्रि की पूजा के बारे में। इसके अलावा आपको आज के दिन देवी कालरात्रि के कुछ उपायों की चर्चा कर लेते हैं। आज के दिन आपको नवरात्रि की पूजा के बाद माँ कालरात्रि का ध्यान करते हुए इस मंत्र का जाप करना चाहिए, ओम कालरात्रि नमः। आज के दिन आपको इस मंत्र का एक माला यानी 108 बार जप करना चाहिए। इससे आपके साथ सब अच्छा होगा।
आज के दिन स्नान आदि के बाद लाल रंग के कपड़े पहनकर लाल रंग के आसन पर बैठकर माता कालरात्रि के आगे एक घी का दीपक और गुग्गुल की धूप जलाएं, फिर देवी माँ को लौंग चढ़ाएं और पेड़े का भोग लगाएं। इसके बाद माँ कालरात्रि के मंत्र का ग्यारह बार जाप कीजिए। जय त्वं देवी चामुंडे, जय भूतार्ति हारिणी, जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। आज के दिन ऐसा करने से शत्रुओं से छुटकारा मिलेगा। अपने जीवन में हर प्रकार के भय आदि से मुक्ति पाने के लिए आज आधी रात, आज रात के समय एक लोटे में जल भरकर अपने सिरहाने रख लें और उस लोटे को किसी अन्य बर्तन से ढक दें। उस ढके हुए बर्तन में देसी घी का एक दीपक जलाएं और उस लोटे के दोनों तरफ दो धूपबत्तियां जलाएं। अब माँ कालरात्रि के नाम का जप करते हुए सो जाएं। अगले दिन सुबह उठकर उस लोटे के दीपक को किसी पेड़ पौधे में डाल दें। ऐसा करने से आपको किसी प्रकार का भय नहीं होगा और आप बेझिझक जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे। आज के दिन आप नवरात्र की सामान्य पूजा के बाद माता कालरात्रि को प्रणाम करके आसन पर बैठकर उनके मंत्र का जप करें। जयत्वम देवी चामुंडे, जय भूतार्ति हारिणी, जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। इस प्रकार दो माला यानी दो सौ सोलह मंत्रों का जप करके देवी माँ को गुड़ का भोग लगाएं और उनका आशीर्वाद लें। आज के दिन ये उपाय करने से आपके जीवन में दरिद्रता कभी अपना स्थान नहीं बना पाएगी। आज के दिन सुबह शाम उपले या कंडे जलाकर उस पर जायफल की आहुति देकर देवी माँ की आरती करें। उसके बाद देवी माँ को नींबू काट कर चढ़ाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपके जीवन, आप जीवन में आने वाली हर मुसीबत से बचे रहेंगे। और आज के दिन सुबह स्नान आदि के बाद नवरात्र की पूजा के बाद देवी कालरात्रि की उचित प्रकार से पूजा करनी चाहिए और देवी के नवार्ण मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना चाहिए। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। आज के दिन इस मंत्र का जाप करने से आपके घर की हर प्रकार से हर बुरी नज़र से सुरक्षा बनी रहेगी। आज के दिन देवी कालरात्रि के सामने गुग्गुल की धूप दिखाने के बाद पूरे घर में भी धूप दिखाइए और इसके साथ ही दुर्गा स्तोत्र शतनाम में दिए हुए इन पंक्तियों का जाप करें। ओम ऐं सर्वबाधा प्रशमनम त्रैलोक्यस्यखिलेश्वरी एवमेव त्वया कार्यम अस्मद्वैरि विनाशनम। आज के दिन ऐसा करने से आपके विरोधी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। और आज के दिन सुबह स्नान आदि के बाद लाल रंग के आसन पर बैठकर देवी कालरात्रि के इस मंत्र का जप करिए। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं दुर्गत नाशिन्यै महामायाई महामायाई स्वाहा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं दुर्गति नाशिन्यै महामायायै स्वाहा। आज के दिन इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करने के बाद माँ कालरात्रि को जीरे का भोग लगाएं। इससे आपका जीवन खुशहाल रहेगा।
अगर आपको लगता है कि किसी नज़र दोष या टोने टोटके के कारण आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है तो अपने घर के किसी सदस्य से कहें कि एक नींबू लेकर उस पर क्लीन लिखकर आपके ऊपर से छः बार क्लॉकवाइज और एक बार एंटी क्लॉकवाइज उतारें और उसके बाद नींबू को बीच से दो टुकड़ों में काटिए। ध्यान रखिए, नींबू पूरी तरह अलग ना हो तो अच्छा है। अगर झटके से अलग हो जाए तो घबराइए नहीं, क्या क्या हो गया, ऐसा कुछ नहीं। कोशिश करिए कि अलग ना होने पावे। इस प्रकार काटने के बाद उसे घर से बाहर किसी निर्जन स्थान पर फेंक दीजिए। ऐसा करने से आपके ऊपर से नज़र दोष या टोने टोटके का असर खत्म हो जाएगा। आज के दिन एक मिट्टी की दियाली में दो कपूर की टिकिया जलाकर माता कालरात्रि के सामने रखें और उनके मंत्र का जप करें। जय त्वम देवी चामुंडे, जय भूतार्ति हारिणी, जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। जप करने के बाद धूप को दोनों हाथों से लेकर अपने आंखों पर लगाइए। आज के दिन ऐसा करने से आपका हर काम सिद्ध होगा। तो ये सारी चर्चा थी आज महासप्तमी में देवी कालरात्रि की पूजा के बारे में। सौभाग्य योग, मूल नक्षत्र, पाताल लोक की भद्रा और भानु सप्तमी की चर्चा। उम्मीद है कि आप इसका लाभ जरूर उठाएंगे। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने चल रहे हैं चामुंडा देवी मंदिर के दर्शन। यह मंदिर हिमाचल के जिला कांगड़ा में स्थित है। चंड और मुंड नाम के दो राक्षसों के संहार के कारण ही माँ का यह रूप चामुंडा जी कहलाया। चामुंडा देवी मंदिर शक्ति के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। मान्यता है कि यहाँ पर आने वाले श्रद्धालुओं की सभी मनोकामना पूर्ण होती है। नवरात्र में यहाँ पर दिन जागरण का आयोजन होता है और मेला लगता है। आप भी कीजिए इस अद्भुत देवी मंदिर के दर्शन। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में कल हमने बात की थी कि यदि मध्यमा उंगली सामान्य से अधिक लंबी हो या छोटी बड़ी हो तो क्या होता है। और आज हम बात करेंगे मध्यमा उंगली के खंडों के बारे में। मध्यमा उंगली को शनि की उंगली भी कहा जाता है क्योंकि इसके नीचे शनि पर्वत का स्थान माना जाता है। यदि किसी के मध्यमा उंगली का पहला खंड सामान्य से लंबा हो तो उस व्यक्ति का झुकाव धार्मिक चीज़ों की तरफ ज़्यादा होता है। उस व्यक्ति को धार्मिक ग्रंथों से बहुत लगाव होता है। साथ ही वो रहस्यवादी कला के अध्ययन की ओर अधिक अग्रसर होता है। यदि मध्यमा उंगली का द्वितीय यानी दूसरा खंड लंबा हो तो व्यक्ति शेयर संबंधी काम करता है। साथ ही वो रसायन, जीवाश्म ईंधन या लोहा व मशीनरी से संबंधित काम या नौकरी भी कर सकता है। जबकि तीसरे खंड का अधिक लंबा होना दर्शाता है कि व्यक्ति चालाक और स्वार्थी होता है और पापयुक्त कार्यों से घिरा रहता है। कल हम बात करेंगे हाथ की अनामिका उंगली के बारे में।
और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 2 अक्टूबर को आश्विन शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है। सप्तमी तिथि में खजूर का सेवन करने की मनाही है। इस तिथि में किसी भी ताड़ के फल का सेवन करना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता। सप्तमी तिथि आज शाम छः बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद अष्टमी तिथि लग जाएगी जो कि कल शाम चार बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगी। अष्टमी तिथि में नारियल या नारियल से बनी किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करना निषिद्ध है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है पूर्व और दक्षिण पूर्व। और अब सावधान कोरोना। ओम नमो नृसिंहाय हिरण्यकश्यप वक्षस्थल विदारणाय त्रिभुवन व्यापकाय कृमि विष विषाणु कुलोन्मूलनाय स्तंभोद्भवाय समस्त दोषान हर हर विसर विसर पच पच हन हन कंपय कंपय मत मत ह्रीं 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 फट फट ठा ठा ए हे हे रुद्र आज्ञापयति स्व। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ the day का। आज घर के कोने में फिटकरी का टुकड़ा रखें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फ़िलहाल इतना ही। नमस्कार।